नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel mission one में स्वागत है। दोस्तों, ये कोहलबर्ग के नैतिक विकास का सिद्धांत का सीरीज चल रहा है, जिसमें पिछले वीडियो यानी पार्ट वन में हम लोग मोरल डिलेमा और मोरल रीजनिंग के बारे में बात किए थे। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और वहाँ से देख लीजिए, ठीक है। क्योंकि कोहलबर्ग ने दो पद दिए थे, एक होता है मोरल डिलेमा और मोरल रीजनिंग क्या होता है जो उस वीडियो में बता चुके हैं। उसी से संबंधित मोरल कोहलबर्ग की कई सारी कथाएँ जो है प्रचलित थी, जिसमें से एक बहुत ही प्रसिद्ध कथा थी जो हिंज की कहानी है। क्योंकि मोरल डिलेमा और मोरल रीजनिंग का संबंध जो है कहीं ना कहीं एक हिंज की कहानी से जुड़ा हुआ रहता है कि हिंज एक व्यक्ति रहता है जो कई सारी दुविधा में पड़ जाते हैं। तो इसी से संबंधित आज हम लोग एक लघु कथा पर चर्चा करेंगे, देखेंगे कि कोहलबर्ग के एक लघु कथा क्या है। यूरोप की एक महिला विशिष्ट प्रकार के कैंसर से प्रभावित थी। यूरोप की एक महिला थी जो विशिष्ट प्रकार के कैंसर से क्या थी, वो प्रभावित थी। डॉक्टर के अनुसार एकमात्र ही दवाई है जिससे वो ठीक हो जाएगी। मतलब डॉक्टर कहते हैं कि एक ऐसी दवाई है जिससे वो महिला क्या हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। हिंज उसका पति उस दवाई के लिए परेशान रहता है, ठीक है। एक दवाई बेचने वाला स्वयं इस दवाई को बनाता है, मतलब एक दवाई बेचने वाले होते हैं, बेचता है जो स्वयं उस दवाई को क्या करता है, मैन्युफैक्चर करता है, यानी बनाता है, ठीक है। और वो लागत कीमत से और वो लागत कीमत से दस गुना अधिक दाम पर बेच रहा था। मतलब वो दवाई बेचने वाला विक्रेता जो था उस औषधि को यानी उस दवाई को जितने लागत यानी जितने खर्च हो रहे थे बनाने में, उससे वो दस गुना अधिक दाम पर बेच रहा था। हिंज कई लोगों से पैसे उधार लिए, क्योंकि हिंज गरीब था तो वो जो है कई लोगों से क्या किया, पैसे जो है उधार लेके इकट्ठा किए, ठीक। दवाई बेचने वाले के पास गया, लेकिन हिंज उतना पैसा नहीं जमा कर पाया जितनी ज़रूरत थी। फिर जो है वो उस पैसे के लेके जो है दवाई बेचने वाले के पास गया जो दवाई को बनाया था, तो लेकिन उतने पैसे जो है हिंज जमा करने नहीं पाए जितने पैसे जो है दवाई बेचने वाले मांग रहे थे, क्योंकि वो जो है उस दवाई का दाम जो है दस गुना बढ़ा के रखा था। हिंज दवाई बेचने वाले से रिक्वेस्ट करने लगा कि वह दवाई आधी कीमत पर दें। वो जो है रिक्वेस्ट करने लगा दवाई बेचने वाले से कि ये जो दवाई है मुझे जो है आधी कीमत पर दे दें, जिससे उनकी प-, नहीं तो उनकी पत्नी क्या हो जाएगी, मर जाएगी। यानी कि अगर वो दवाई उस, उसकी पत्नी को नहीं मिलती है तो वो जो है उसकी पत्नी जो है वो मर जाएगी, ठीक है। दवाई बेचने वाला उसके रिक्वेस्ट को ठुकरा देता है और हिंज निराश होकर घर लौट जाता है। मतलब ये हुआ कि जो दवाई बेचने वाले रहते हैं उसके रिक्वेस्ट को ठुकरा देता है और वो कहते हैं कि मैं जितना दाम रखा हूँ उतने ही दाम पर उस दवाई को बेचूंगा, इससे जो है कम दाम पर नहीं बेचूंगा। जबकि हिंज के पास उतने पैसे थे नहीं और वो जो है रिक्वेस्ट भी करने लगा कि मुझे जो है आधे दाम पे जो है आ, वो दवाई को दे दें या फिर आधे अभी पैसे ले लें, बाद में जो है फिर आधे पैसे दे दूंगा। लेकिन वो जो है विक्रेता जो थे उस दी वो जो है उस दवाई को नहीं दिया, ठीक है।
लेकिन अब जो है हिंज के पास कई सारे दुविधा आ जाते हैं, या तो वो पत्नी को बचाते हैं, पत्नी को बचाने के लिए जो है या तो उसमें उसका जो स्टोर यानी दवाई का दुकान जो है को आ, में घुस जाते हैं, दवाई को वो क्या करते हैं, चोरी कर लेते हैं। तो इस प्रकार जो है अब जो है हिंज के सामने में कई सारे दुविधा आने लगते हैं, ठीक है। तो वह अगली रात वो स्टोर तोड़कर घुस गया और दवाई चुरा लेता है यहाँ तक, ठीक है। तो यहाँ तो ये था कि जो है अब जो है आ, हिंज जो है अपनी पत्नी को बचाने के लिए जो है उस दवाई को क्या कर लेते हैं, वो स्टोर से वो क्या कर लेते हैं, चोरी कर लेते हैं, ठीक है। इस प्रकार कोहलबर्ग ने कई सारे लघु कथाएँ बनाई। इस प्रकार कोहलबर्ग ने कई सारे जो है दुविधा से संबंधित जो है कथाएँ बनाई, क्योंकि हिंज के सामने जो है कई सारी कथाएँ आने लगी कि या तो वो हिंज, या तो वो अपनी पत्नी को मरने देता, या तो वो हिंज जो है दवाई चुराता। तो कई सारे जो है दुविधा में पड़ गए हिंज, जिससे हिंज की कहानी की कई दुविधाएँ बनाई बनाई। जैसे क्या हिंद, क्या हिंज को दवा चोरी करनी चाहिए थी, क्या चोरी करना सही था या गलत है, क्यों यदि हिंज चोरी करता तो उसे जेल भी जाना पड़ सकता है, हिंज औषधि नहीं चुराई चुराएगा और अपनी पत्नी को मरने देगा। इस प्रकार जो है हिंज के सामने में जो है कई सारे जो है मोरल डिलेमा उत्पन्न होने लगे, यानी मोरल दुविधा यानी नैतिक दुविधा उत्पन्न होने लगे, ठीक है। इस प्रकार सारे दुविधा वाले प्रश्न बन सकते हैं। यहाँ से जो है कई सारे जो है दुविधा वाले क्वेश्चन प्रश्न जो है मोरल डिलेमा वाले क्वेश्चन प्रश्न जो है बन सकते हैं। इसलिए जो है हम लोग बोले कि पार्ट वन वाला वीडियो को आप लोग जरूर देखें, क्योंकि उसमें मोरल डिलेमा क्या होता है, मोरल रीजनिंग क्या होता है, इसके बारे में बताया गया है, ठीक है। सभी इन सभी प्रश्नों का उत्तर सभी उम्र के ग्रुप के लोगों को दिया। आगे क्या किया, कोहलबर्ग ने अपने प्रयोग में अलग-अलग ग्रुप के यानी कम उम्र के से जो है अधिक उम्र के सभी बच्चों को को बुलाया गया, सभी उम्र के सभी ग्रुप के लोगों को बुलाया और सभी को उत्तर जमा, सभी का उत्तर को क्या किया उसने जमा किया। मतलब कि छोटे से लेकर है ना बड़े तक जो है, लगभग दो साल से लेकर जो है अट्ठारह साल, उन्नीस साल, बीस साल तक के जो है व्यक्तियों को जो है बुलाया और उसके सामने में ये जो है कहानी बताया गया और उससे संबंधित जो है जो उत्तर मिला कि आ, क्या हिंज का चोरी करना सही था, क्या हिंज जो है चोरी नहीं नहीं करेगा तो वो पत्नी को कैसे बचाएगा। तो इस तरह से जो है कई सारे क्वेश्चन आने लगे सामने में, तो उनका सभी का जो उत्तर जो है हिंज जी क्या करने लगा, उन सभी व्यक्तियों से जमा करने लगा। तो कोहल सॉरी कोहलबर्ग ने जमा करने लगा। तो कोहलबर्ग ने देखा कि लोगों के उत्तर डिपेंड कर रहे थे उम्र पर, मतलब लोगों का उत्तर जो है किस पर डिपेंड कर रहा था, उम्र पर, ठीक। उनके नैतिक स्तर, नैतिक तर्क, सोचने समझने, क्या सही है क्या गलत है, यह सभी एज, एज पर डिपेंड करता है। मतलब कुछ बच्चे जो है कह रहे थे कि नहीं हिंज का जो है चोरी करना गलत है, कुछ जो है जो उससे अधिक उम्र के थे वो कह रहे थे कि नहीं हिंज जो है चोरी किया तो वो अपने परिस्थिति के अनुसार कहा, कुछ जो है उससे उम्र के कह रहे थे कि नहीं औषधि जो भी करता है उसको जो है सज़ा मिलनी चाहिए क्योंकि वो जो है अधिक दाम पर दवाई को बेच रहे हैं। तो इस तरह से जो है कई उम्र के लोग जो है अपने अपने उत्तर देने लगे। और ये देखे कि जैसे जैसे बच्चों का जो है उम्र बढ़ने लगा, उससे वैसे वैसे जो है उन लोग का नैतिक तर्क का जो उत्तर देने का जो तरीका था वो जो है अलग अलग आने लगा, ठीक है। तो इस प्रकार जो है नैतिक जो विकास होता है वो एज के अकॉर्डिंग होता है, एज के बढ़ने के साथ साथ नैतिक विकास होता है, ये कोहलबर्ग ने कहा था, ठीक है। इस प्रकार कोहलबर्ग ने लोगों के तीन लेवल में डिवाइड किया। इस प्रकार कोहलबर्ग ने लोगों को कितने लेवल कितने लेवल में डिवाइड किया? तीन लेवल में लोगों को डिवाइड कर दिया, ठीक। लेवल वन को कहने लगा प्री कन्वेंशनल, ठीक है, इसको हम लोग क्या करने लगे? Pre conventional. लेवल टू है कन्वेंशनल और लेवल थ्री है पोस्ट कन्वेंशनल। लेवल वन जो था वो pre adolescence, pre pre adolescence का मतलब जो बच्चे जो है एडोलसेंस से पहले के थे, है ना, दस वर्ष से पहले के जो बच्चे होते हैं उसको प्री एडोलसेंस कहते हैं। तो उन, उनको एक जो है लेवल में रख दिया। एडोलसेंस जो एडोलसेंस वाले जो बच्चे होते हैं, जो 10 से जो है 14 या 15 16 तक के बच्चे जो होते हैं उसको एडोलसेंस, वो उसको अलग लेवल में रख दिया। और एक जो है पंद्रह सोलह के बाद जो के बच्चे जो होते हैं उसको पोस्ट एडोलसेंस यानी अलग लेवल में रख दिया, यानी तीन लेवल में बांट दिया उसके आ, क्या कहता है मोरल मोरलिटी को, नैतिकता को अलग तीन भागों में बांट दिया। जिसमें ये दिखने लगा कि लेवल वन यानी प्री कन्वेंशनल वाले जो बच्चे थे उसकी जो मोरलिटी थी वो क्या थी, जीरो थी। मतलब कि वो जो बच्चे थे उनकी जो है मतलब जो बाहरी बताने लगे, जो जो मतलब जो माता पिता बताते थे कि चोरी करना गलत है, जो बड़े बताते थे कि चोरी करना गलत है या फिर जो है उससे सज़ा मिलेगी, तो जो है उस तरह के जो बच्चे थे उसकी मोरलिटी नैतिकता जो है वो क्या थी, जीरो थी। क्योंकि जो है वो हिंज पे जो है बोलने लगे नहीं हिंज जो है चोरी क्या है तो उसको सज़ा मिलनी चाहिए, तो इसका जो है मोरलिटी जीरो था, उसको सोचने समझने की क्षमता जो है जीरो हो गई थी, ठीक है। कन्वर्सनल के वाले जो लेवल टू के जो बच्चे थे वो उसकी सोशल मोरलिटी थी, मतलब समाज के अकॉर्डिंग वो कार्य कर रहे थे कि समाज जो है जो नियम को बताया था उसके अकॉर्डिंग जो है मोरलिटी बनाया, नैतिकता बनाया। और लेवल तीन यानी कि पोस्ट एडोलसेंस वाले बच्चे जो थे वो सेल्फ मोरलिटी थे, मतलब वो जो है खुद से निर्णय लेते थे कि क्या करना सही है और क्या करना गलत है। ये मोरलिटी सेल्फ मोरलिटी यानी कि पोस्ट कन्वर्सन वाले बच्चे थे जो पोस्ट एडोलसेंस यानी कि अधिक उम्र वाले बच्चे थे। इस प्रकार हम लोग देखें कि कोहलबर्ग ने तीन लेवल बनाया, प्री कन्वेंशनल, एक होता है कन्वेंशनल और एक होता है पोस्ट कन्वेंशनल। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पार्ट थर्ड वाले वीडियो में प्री कन्वेंशनल के बारे में चर्चा करेंगे। फिर उसी तरह जो है लगातार फिर जो है आगे वाले वीडियो में इसी तरह एक एक करके लेवल के बारे में अच्छे से फिर जो है चर्चा किया जाएगा। तो आज हम लोग उम्मीद करते हैं यहाँ पे जो है हिंज की कहानी को समझ गया। फिर नेक्स्ट वीडियो में लेवल वन के, के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।